हलो नमस्कार साथियों आप सबों को फिर से अपना यूटूब चेनल मा आसा इस पॉइंट में स्वागत है मेरे प्यारे साथियों आज की इस वीडियो में मैं आपको क्लाश टू वेल्थ हिस्ट्री के चप्टर 3 जिसका नम है समाजी कितिहास महाभारत के विशेश संदर में उसके सभी अब्यक्टिव क्वेश्चन को इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं इसी वज़े से इसको आप लोग ध्यान से अंतक देखेंगे और ये चप्टर आपके जो है न बुक में बहुत इंपोर्टेंट है महाभारत से आपके बोड एक्जाम में प्रतियक साल क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए आप लोग इसको ध्यान से अंतक देखेंगे और अगर आप हमारे यूटूब चेनल पे नए आए हैं तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल एकन को भी दवाएंगे ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपके पास इसका नौटिफिकेशन जाए बाकी मैं बतना चाहूंगा कि आपका जितने भी सब्सक्राइब करेंगे हम बारी बारी से सब का अब्जेक्टिव उसका लाइन बाइन एक्स्पिलेन करेंगे और उसके सोट और लॉंग कुश्चन भी प्रोवाइड करेंगे इसी बज़े से आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है और लगातार continue आप इस वीडियो को देखेंगे प्रति एक वीडियो को जिससे आपका result best होगा तो चलिए इसके सभी अब्जेक्टिव को solve करते हैं तो पर्थम question है कि महाभारत की रचना किस भासाम होवी देखें 2019 में पूछा गया है तो महाभारत की जो रचना जो है न ये किस भासाम होवी तो आपके सामने options है ये संस्क्रीट दुसरा है पाली तिसरा प्राकिरतिक और चौथा है हिंडी तो आप धिहान डखेंगे महाभारत की जो रचना जो हुआ था ये संस्क्रीट भासाम हुआ था ये इसका correct answer होगा next question है पुरानों की संख्या कितनी है बहुत important question है पुरानों की संख्या कितनी है आपके सामने options है 16, 18, 19 और 20 तो याद रखेंगे पुरानों की संख्या 18 है 20 का correct answer होगा next question है कि स्रीमद भागवत गीता के महत पर किसने विचार व्यक्त किये तो आपके सामने options है महत्मा गांधी दूसरा है विवे कानन जी तिसरा है बाल गंगाधर तीलक और चोथा है इन में से सभी तो इन में से सभी जो है न 20 का correct answer होगा यह सभी ने भागवत गीता पर टिपनी की है यानि कि सभी ने भागवत गीता पर कुछ न कुछ लिखे हैं कुछ न कुछ बोले हैं next है मनु एस्मिर्ती के रचेता थे तो आपके सामने options है वेद वियास दूसरा है बाल में की तिसरा है मनु और चौथा है यागवल्लव तो इसका correct answer हो जाएगा आपको सी देखिए यहां मनु एस्मिर्ती है मनु आ गया न पहले तापको ध्यान रकना है मनु से मनु जी ने मनु स्मिर्ती के रचेता है उन्होंने ही लीखा है नेक्स्ट कुश्चन है कि मनु स्मिर्ती में कितने प्रकार के विवाह का उलेक क्या गया है कहते हैं कि मनु स्मिर्ती में कितने प्रकार के विवाह का उलेक क्या गया है पर्थम अप्संस है चार दूसरा है चो तिसरा है आठ और चोथा है नो इसका correct answer हो जाएगा आपको C यानिकी 8 C इसका correct answer होगा Next question है कि महाभारत का यूद कितने दिनों तक चला बहुत important question है तो क्या होगा इसका answer 15 दिन, 16 दिन, 17 दिन या 18 दिन इसका correct answer हो जाएगा आपको D यानिकी 17 दिन Next question है कि महाभारत किसी ने लिखा बहुत important question है 2013 में 16 में और 20 में भी पूछा गया है तो क्या होगा आपके सामने options है बाल में की दुसरा है मनु तिसरा है कोटिल और चोथा है वेद व्यास जी तो महा भारत की जो रचेता है वो है वेद व्यास जी D इसका correct answer होगा next question है कि महा भारत और पुरान में मतुरा के सासक once को कहा गया क्या कहा गया पूरू तुरुवस या यदू या सभी तो महा भारत और पुरान में मतुरा के सासक once को जो है न यदू कहा गया क्या कहा गया यदू यानि कि यदू once ही कहा गया था next question है कि प्राचिन भारत के महा काब का नाम है कहते हैं कि प्राचिन भारत के जो महा काब होते हैं उसका क्या नाम है महा भारत रिगवेद या मनुन श्मिर्ति या इन में से कोई नहीं तो जैसे महा काब आग गया अगर रामयन है या महा भारत दोगो अप्संस देगा अगर रामयन किसने किया यानि किसके रचेता कौन है किसने इसको रामा इनको लिखा बाल में की मनु वेदवियास या याग्यवल लव्य तिसका correct answer हो जाएगा आपको ए यानि की वाल में कीजी ए इसका correct answer होगा next question है दुर्योधन की मा कौन थी बहुत important question है पर्थम options है गंधारी दुसरा है कुंती तिसरा है मादरी और चोथा है सत्वती इसका correct answer हो जाएगा आपको ए यानि की गंधारी next question है दुर्योधन की और से कौरव पांडव युद्ध सामिल थे तो कहते हैं दुर्योधन की और से कौरव पांडव युद्ध में कौन सामिल थे तो दुर्योधन की और से क्या होगा कृष्ण या पांड़ो या संतनो या भीश्म दुर्योधन है देखे ध्यान डखेंगे दुर्योधन की और से भीश्म जी थे नेक्स्ट कोईस्चन है कि भीम की पतनी थी याने कि इन चार अप्संस में भीम की पतनी कौन थी दुरौबदी, गंधारी, या हिडिमबा, या अमबा इसका जो correct answer होगा वो हो जाएगा आपको याने कि हिडिमबा कौन था, हिडिमबा, नेक्स्ट कोईस्चन है कि गांडिव क्या था, आपके मने प्रस्ण उठता होगा नि ये गांडिव क्या था या क्या है, अर्जुन का भाई, अर्जुन का पुत्र, अर्जुन का धनुस या अर्जुन का मित्र तो सधारन बात है कि गांडिव क्या था अर्जुन का धनुष का नाम था गांडिव है ना next question है कि युद्ध भूमी में अर्जुन के सामने कि सैना में कौन था यानि कि युद्ध भूमी जहां युद्ध हो रहा था उस भूमी में उस जगह में अर्जुन के सामने की सैना में कौन था द्रोना चार या भिष्म पितामह या युड योधन या उप्रुक्त सभी तो स्वभाविक है कि युद्ध हुआ था तो उनमें सभी था डीस का correct answer होगा गीता में उप्रुक्त सभी तो इसका correct answer हो जाएगा आपको सभी याने की भगवत गीता में कहा गया है कर्म करो निश्वार्त भाव से भविष्म की चिंता मत करो कहते भविष्म क्या होने वाला है अभी सोच करके मस्पस्त आओ और कर्म फल हमारे हाथ में नहीं है सिर्फ तुम अच्छा कर्म करो उसका फल क्या मिलेगा वो उपर वाले देंगे आपको उससे कोई लेना देना नहीं है नेक्स्ट है कि गोतर किसका सुचक था अपके समने उप्संस है परतियक उपजाती के समान पूर्वज या व्यवसाइक उपजातियां या उपजातियों का समान निवासस्थान या एक जाती विशियस का निवास छेतरती इसका जो करेक्ट अंसर होगा वो हो जाएगा आप कि परतियक उपजाती के समान पूर्वज ये इसका correct answer होगा next question है कि अर्जुन किसके सिस्य थे भिश्म के या विदूर के या द्रोनाचार्ज के या भीम के इसका correct answer हो जाएगा आपको C यानि कि द्रोनाचार्ज के next question है कि निम्न में से किस संत ने गीता पर टीका मराठी में लिखा यानि कि इन में से कौन संत है जो गीता को मराठी भासा में लिखा है एकनाथ या नामदेव या तुकाराम या मानेश्वर तिसका correct answer हो जाएगा आपको D यानि कि मानेश्वर next question है कि छत्रिय सब्द का साहित्तिक अर्थ है यानि कि छत्रिय सब्द का साहित्त में क्य अर्थ है राजा लडाकू या रक्षक या राज या छेत्र पर अधिकार होना जिसका जो correct answer होगा वो हो जाएगा आपको राज या छेत्र पर अधिकार होना छत्रिय सब्द का next question है कि अमबा अमबालिका किसकी पत्निया थी बहुत important question है तो क्या होगा चित्रांगद विचि कि पत्निया थी बीश का correct answer होगा next question है कि घटोत कक्च किसका पूत्र था युदिश्ठिर का अर्जून का या युर्योधन का या भीम का याद करे घटोत कक्च जो था न ये भीम जी के पूत्र थे डीश का correct answer होगा next question है गंगा पूतर किसे कहा जाता है बहुत simple question है देखे दो एर अठारा में पूछा गया है तो क्या होगा अर्जुन होगा विदूर या भीम या पांडू इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा क्या होगा जल्दी बताएं आप गंगा पूतर किसे कहा जाता है बहुत अच्छा इसको करेक्ट अंसर हो जाएगा आपको स्रियाने की भीश में नेक्ट कुश्चन है कि कर्ण की मा कौन थी कुंती या गंधारी या मादरी या सत्वती तो कर्ण की मा जो है न ये आपको हो जाएगा आपको कुंती थी ये इसका करेक्ट अंसर होगा अब है कर्मने से वाधिकारस्ते कर्मने वाधिकारस्ते मा फलेशु कदाचन श्रीमद भगवत गीता कि एकिस अध्याय में वरनित है यानि कि एकिस अध्याय में लिखा गया है प्रथम दुतिय तिर्तिय या चतूर्त इसका करेक्ट अंसर हो जाएगा आपको भी यानिकी आस्रम को इसका कितने आस्रमों में बाटा गया है कई चैन कि रोपदी किसकी पत्नी थी पत्नी ती अरजोन या भी में या नकूल या इने में से सभी का तो आप तो जाएगा जनते होंगे कि द्रुपती के पाँच आजो है ना पती थे तो इन में से सभी होगा डी इसका करेक्ट अंसर होगा नेक्स्ट और अंतीमा कुष्चन है कि अभी मन्यू किसका पुत्र था बहुत सिंपल कुष्चन है इसलिए मेरा एक्छा नहीं करता हैं कि इसका answer हम बताएं इसलिए आप लोग इसका answer बताएंगे आपके options में अरजून दुसरा है भीम तुसरा है नकूल या चोथा है शहदे इसका answer आप हमें comment में बताएंगे बाकि इस chapter का जो मुख मुख अब्यक्टिव था हमने इसको जाएंगे बाकि ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंटे में बताएंगे अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं प्लिस सस्क्राइब कर लेंगे और आप इसके बेल आइकोन को भी दवाएंगे बाकि शो थैंक्स वेरी मच अल